Welcome to Shah's Young IAS। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। एक बहुत बड़ा झटका लगा है, बहुत बड़ा सरप्राइज मिला है। नया पूरा एजुकेशन पॉलिसी आ रहा है और ये पूरा डिटेल हमने क्लियरली एक्सप्लेन किया है। स्कूल लेवल एजुकेशन पूरा कैसे बदलने वाला है ये देखिए, यहाँ पे आपके सामने एक इमेज भी है, इसको हम डिटेल में भी देखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चेंज जो हुआ है वो है 10+2 स्ट्रक्चर अब हट जाएगा, नया स्ट्रक्चर आएगा, वो है 5+3+3+4। सो स्कूल एजुकेशन जो हम समझते थे 10वीं तक स्कूल होती है, उसके बाद 11th and 12th junior college जो होती है वो अब नहीं होगा। 5+3+3+4 क्या है वो देखते हैं, चलिए। ये देखिए यहाँ 10+2 दिखाया है लेफ्ट साइड पे, मतलब 6 साल का बच्चा जो होता है फर्स्ट स्टैंडर्ड में होता है, तो 6 से 16 साल तक फर्स्ट टू 10th होता था और 16 to 18 years 11th 12th होता था। अब ये चेंज हो जाएगा, न्यू एकेडमिक स्ट्रक्चर जो है ये 6 साल से नहीं शुरू कर रहे हैं, ये 3 साल से शुरू कर रहे हैं। तो 3 साल से शुरू होगा। फर्स्ट 5 इयर्स जो होगा वो फर्स्ट 5 है जो ये नीचे फाउंडेशनल, तो ये फर्स्ट 5 इयर्स में 3 इयर्स प्री प्राइमरी के ऐड हो रहे हैं और क्लास 1 2, तो age 3 to 8 years is foundational. तो ये 5 साल में 3 साल pre primary, class 1, class 2, उसमें क्या होगा वो आगे हम देखेंगे। नेक्स्ट आएंगे 5 के बाद +3, +3 में है क्लास 3 to 5, तो 8 to 11 years के बच्चे यहाँ पे, इसको प्रेपरेटरी स्टेज कहा जा रहा है। Third is again 3 years, addition of 3 years, that is class 6 to 8, ये है मिडिल स्कूल स्टेज, और ये है age group 11 to 14 years की। और जो लास्ट टॉप है वो है 4 years, that is from age 14 to 18, class 9 to class 12, that will be called secondary school stage. तो अब देखते हैं आगे डिटेल में क्या है इसमें। तो ये देखिए आपको gist of the entire policy change जो क्या है, जो न्यूज़पेपर्स में आया वो भी हम एक क्विक लुक देख लेंगे। ये देखिए सबसे पहले हमने ऑलरेडी डिस्कस किया 10+2 is replaced by 5+3+3+4। Multi stream आ जाएगा, आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी सब्जेक्ट्स चूज करने में, कैसे हम डिटेल में देखेंगे। बोर्ड एग्जाम को डाइल्यूट कर दिया गया है। बोर्ड एग्जाम पे जो इतना फोकस किया जाता है कि एक एग्जाम जो आपका पूरा करियर, पूरा आपकी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट एग्जाम माना जाता है, तो उसका इंपॉर्टेंस डाइल्यूट कर दिया जाएगा। मल्टीलिंगुअल पॉलिसी है, 3 लैंग्वेज पॉलिसी है, उसके बारे में भी हम डिटेल देखेंगे। बैगलेस डेज इंट्रोड्यूस किए गए हैं। बैगलेस डेज मतलब स्कूल स्टूडेंट को एक साल में एक बार 10 दिन बैगलेस आना है, तो उनको वोकेशनल चॉइस दी जाएगी। आपको इनफॉर्मल इंटर्नशिप कोई भी वोकेशनल स्ट्रीम में करना है, कारपेंट्री, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह, उसमें आपको ऑप्शन दिया जाएगा। बैगलेस डेज हो गए, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है। तो स्टूडेंट्स को हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस भी मिलेगा लाइफ स्किल्स एक्टिविटीज का।
फिर कॉलेजेस के लिए क्या है, यहाँ राइट साइड पे दिया गया, ये देखो सैटेलाइट कॉलेज टेस्ट होगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एक common college entrance exam conduct करेगी ट्वाइस अ ईयर। 4 साल का बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम होगा। वो डिग्री भी कैसे होगा कि आप बीच में भी छोड़ के जाएंगे तो भी आपकी क्रेडिट्स रहेगी और आप बाद में कभी भी कंटिन्यू कर सकते हो, तो आपका वो साल मिस नहीं होगा। और हर एक स्टेज के लिए भी एक एक सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा है, वो भी हम डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे। No affiliation over next 15 years college will be graded autonomy to give degrees, मतलब उनको ऑटोनॉमी दी जाएगी, अफिलिएशन विथ यूनिवर्सिटीज खत्म दिए जाएंगे, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी स्टेटस दिया जाएगा। कैप ऑन फीस, मतलब कि फीस जो है प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस बहुत हाई फीस डिमांड करती है, तो इसके ऊपर भी एक कैप लाया जाएगा। और गोइंग लोकल फाइनली, मतलब टॉप रेटेड ग्लोबल यूनिवर्सिटीज को इंडिया में आने के लिए फैसिलिटेट किया जाएगा, तो टॉप इंडियन इंस्टीट्यूशंस भी ग्लोबल जाएगी और ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस लोकली आएगी, तो that is called glocal. अब आगे देखते हैं और एक हम क्लिप देखेंगे, ये देखिए, तो यही है एजुकेशन पे जीडीपी स्पेंडिंग इंक्रीज किया जाएगा। गवर्नमेंट कह रही है कि 6% जीडीपी एजुकेशन पे स्पेंड किया जाएगा, ये हमेशा से प्रॉमिस रहा है, पर अब देखते हैं ये इम्प्लीमेंट होता है कि नहीं। Ministry of HRD, human resource development ministry को रीनेम किया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, और सेपरेट टेक्नोलॉजी यूनिट डेवलप की जाएगी फॉर डिजिटल एजुकेशन रिसोर्सेज। और ये हमने ऑलरेडी देखा स्कूल एजुकेशन, हाई एजुकेशन के लिए आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिखा गया है कि mother tongue as medium of instruction लाया जाएगा। फिर ये देखिए यहाँ पे टेक्नोलॉजी इन एजुकेशन लाई जा रही है, डिजिटाइजेशन को एम्फेसाइज किया जा रहा है, कोडिंग लाया जाएगा, हम वो भी देखेंगे, स्कूल लेवल में कोडिंग लाया जाएगा, टीचर एजुकेशन पे एम्फेसिस किया जा रहा है, प्रोफेशनल एजुकेशन के ऊपर एम्फेसिस किया जा रहा है। तो ये देखिए जो फर्स्ट स्टेज है फाउंडेशनल स्टेज, जो हमने बोला फर्स्ट 5+3+3+4 में फर्स्ट 5 इयर्स, तो उसमें देखिए क्या होगा। ये 3 years pre school grade 1 to 2 है, एज ग्रुप 3 to 8 है। इसमें play and activity based learning होगी, मतलब बच्चा खेल के एक्टिविटी से कैसे सीख सकता है उसके ऊपर एम्फेसिस होगा। टेक्स्ट बुक्स, रीडिंग, राइटिंग इतना नहीं बल्कि प्ले एक्टिविटी होगा। तो ये है। फिर देखिए बच्चे हमारे खुश हो गए, बच्चे इंजॉय करेंगे लर्निंग को। तो early childhood care and education को बहुत एम्फेसिस किया जाएगा। इवन कहा जाता है कि चाइल्ड का जो क्यूमुलेटिव ब्रेन डेवलपमेंट है 85% डेवलपमेंट 6 साल की एज से पहले हो जाता है। तो वो टाइम में बच्चे को सही एक्सपोजर मिले, play based, activity based, inquiry based learning हो, तो उसका फाउंडेशन स्ट्रांग होगा। तो ये फाउंडेशनल ईयर्स का प्लान है। नेक्स्ट है प्रेपरेटरी स्टेज 3 इयर्स का। तो प्रेपरेटरी स्टेज 3 इयर्स जैसे हमने देखा grade 3 to 5, class 3 to class 5 के बच्चे, 8 to 11 years के बच्चे, यहाँ पे एम्फेसिस होगा play based learning, activity based learning and discovery based learning. मतलब वो एक्सपेरिमेंट करके खुद अपने हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस से डिस्कवरी करके लर्न करे, मतलब एक्सपीरियंस पे लर्निंग, डिस्कवरी बेस्ड लर्निंग पे एम्फेसाइज किया जा रहा है। तो अब टेक्स्ट बुक्स भी लाई जाएगी, इंटरैक्टिव क्लासरूम लर्निंग होगा। जो गवर्नमेंट का मिड डे मील प्रोग्राम है, स्कूल्स में मिड डे मील सर्व किया जाता है खाना, जो वो भी एक्सटेंड किया जाएगा प्रेपरेटरी क्लासेस के लिए, 3 to 5 grade के लिए भी।
फिर मिडिल स्कूल स्टेज आता है 3 इयर्स का, वो मिडिल स्कूल है ग्रेड 6 to 8, next 3 years, तो एज ग्रुप 11 to 14 है। यहाँ पे कैसे पढ़ाई की जाएगी वो देखिए, यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग है। ये देखिए यहाँ पे कोडिंग लाया जाएगा, सब्जेक्ट्स इंट्रोड्यूस तो किए जाएंगे यहाँ पे science, maths, art, social science, humanities related, humanities मतलब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सारे सब्जेक्ट्स लाए जाएंगे, सब्जेक्ट टीचर्स आएंगे और एक्सपीरियंस बेस्ड लर्निंग पे अभी भी हर एक सब्जेक्ट में एम्फोसिस होगा। और बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, कोडिंग लाया जाएगा, जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग कोडिंग होता है वो मिडिल स्कूल स्टेज पे इंट्रोड्यूस किया जाएगा, एक्टिविटीज इन्वॉल्विंग कोडिंग। और इवन वोकेशनल क्राफ्ट इंट्रोड्यूस किया जाएगा यहाँ पे मिडिल स्कूल स्टेज में, तो जैसे कि carpentry, electric work, metal work, gardening, pottery etcetera, बहुत सारी फील्ड्स है। इसके ऊपर भी थोड़े थोड़े सैम्पलिंग, मतलब थोड़ा थोड़ा इंट्रोडक्शन वोकेशनल क्राफ्ट पे भी दिया जाएगा based on availability of resources in the state, in the school and student की चॉइस के ऊपर। तो वोकेशनल ट्रेनिंग भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाएगा, तो ये काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। और all students will participate in a 10 day bagless period, तो बैगलेस पीरियड होगा ग्रेड 6 to 8 में, तो यहाँ पे उनको लोकल वोकेशनल एक्सपर्ट्स के साथ इंटर्नशिप करने का भी मौका मिलेगा। तो ये भी बहुत बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होगा, बच्चे एक्सपीरियंस लेंगे इस चीज का भी, इंजॉय करेंगे क्योंकि उनका जो है उनका चॉइस होगा। फिर देखिए फोर्थ स्टेज जो है last 4 years, that is called high school stage और सेकेंडरी स्टेज। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, तो ये 4 इयर्स है grade 9 to 12, age group 14 to 18। यहाँ पे जो बच्चे हैं उनको अभी मल्टी डिसिप्लिनरी स्टडी दी जाएगी, मतलब एक स्ट्रीम सिलेक्ट करके हम जैसे कहते हैं वो ऐसे नहीं होगा, आप मल्टी डिसिप्लिनरी स्टडी ले सकते हैं, मतलब आर्ट सब्जेक्ट के लिए साथ साइंस सब्जेक्ट ले सकते हैं, आप कोई भी कॉम्बिनेशन में स्टडी कर सकते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग पे अगेन एम्फेसिस दिया जाएगा, लाइफ एस्पिरेशंस, बच्चा क्या बनना चाहता है, क्या स्ट्रीम सिलेक्ट करना चाहता है, उस पर एम्फेसाइज किया जाएगा। इवन यहाँ पे आर्ट्स कल्चर के ऊपर भी एम्फेसिस है, मतलब जो भी स्ट्रीम बच्चा लेना चाहे तो वो आप 9th standard से आपको वो फ्लेक्सिबिलिटी दी जाएगी। स्टूडेंट्स चॉइस ऑफ सब्जेक्ट काफी वेरीड है, आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, चॉइस ऑफ सब्जेक्ट्स कुछ भी हो सकता है, मतलब जरूरी नहीं है कि करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर अलग अलग है कि करिकुलर से कुछ सिलेक्ट करो, एक्स्ट्रा करिकुलर से कुछ सिलेक्ट करो, ऐसे नहीं, सब कुछ ओपन है। फिजिकल एजुकेशन भी, आर्ट्स भी, वोकेशनल क्राफ्ट भी, आप अपना पाथ, अपना स्टडी पाथ, लाइफ प्लान आप डिजाइन कर सकते हैं हाई स्कूल स्टेज पे। तो ये है, ये देखिए दो फेजेस है, of course first phase 9th and 10th, second phase 11th and 12th। तो यहाँ पे देखिए कैसे होगा कि आपको ग्रेड 10, 9th 10th के बाद आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर आप वोकेशनल या कोई ऐसा कोर्स करना चाहते हो तो आप एग्जिट करें, और ग्रेड 11 12 में स्पेशलाइज्ड स्कूलिंग होगा। तो ये तो जो आप सब्जेक्ट सिलेक्ट करके परस्यू करना चाहते हैं आप वो कर सकेंगे।
अब और भी डिटेल्स ये पूरी पॉलिसी की देखते हैं। 5+3+3+4 तो अब तक आपको समझ गया होगा। अब आगे देखिए जो main important points, interesting points है इस पॉलिसी की। सबसे पहला हमने देखा जो फाउंडेशनल स्टेज है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा, जैसे early childhood care and education को एम्फेसाइज किया जा रहा है, play based, activity based, inquiry based learning पे एम्फेसाइज किया जा रहा है, और करिकुलम जो है वो पूरा प्लान किया जाएगा। इवन 0 to 3 year olds जो एक्चुअली 5+3+3+4 में पार्ट नहीं ले रहा है, 0 to 3 अभी भी आउट है फ्रॉम the education system, वो 0 to 3 years as में भी बच्चे को क्या करना है, कैसे सिखाना है, उसका पूरा फ्रेमवर्क भी डेवलप किया जाएगा और पेरेंट्स को बताया जाएगा ताकि पेरेंट्स उनको उस तरह की ट्रेनिंग और एक्सपोजर दे सके। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। तो पूरा बच्चे का इनिशियल स्टेज से डेवलपमेंट के ऊपर और एजुकेशन के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। फिर यहाँ पे जो है अर्ली एजुकेशन, ये pre primary schools, within schools भी दे सकती है, even stand alone pre schools continue करेगी, आंगनवाड़ीज में भी ये पढ़ाई की जाएगी जो फाउंडेशनल ईयर्स की पढ़ाई है। और फाउंडेशनल लिटरेसी जो है मेन पर्पस है कि फाउंडेशनल लिटरेसी बच्चों में आ जाए, लेटर्स, नंबर्स वो पहचान सके। तो यूनिवर्सल फाउंडेशन लिटरेसी और न्यूमरेसी हमको चाहिए प्राइमरी स्कूल्स में बाय 2025, वो गवर्नमेंट का टारगेट है। और प्यूपिल टीचर रेशियो पे ध्यान दिया जा रहा है। आप एक क्लास में बहुत सारे बच्चों को भर के नहीं पढ़ा सकते, एक मिनिमम प्यूपिल टीचर रेशियो दिया जा, मैक्सिमम प्यूपिल टीचर रेशियो दिया जा रहा है, मतलब उससे कम ही होना चाहिए, 30:1, मतलब एक टीचर मैक्सिमम 30 बच्चों को पढ़ा सकती है हर लेवल में इन the schools. और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि अगर सोशियो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज बच्चे तो उनके लिए और कम रेशियो रखा जा रहा है, 25:1 रेशियो, राइट। फिर दीक्षा ऑलरेडी प्लेटफॉर्म अवेलेबल है। Diksha stands for digital infrastructure for knowledge sharing, DIKSHA। तो ये जो पोर्टल है, नेशनल टीचर्स पोर्टल है, जहाँ पे high quality videos material available किया जा रहा है, इसको और इम्प्रूव किया जाएगा। और फाइनली यहाँ देखिए और क्या है कि कम्युनिटी एलुमनाई को भी इंक्लूड किया जाएगा, वो वॉलंटियर कर सकते हैं स्कूल्स के लर्निंग को बेटर बनाने के लिए, मतलब 1-to-1 tutoring ला सकते हैं स्कूल्स में, एक्स्ट्रा हेल्प सेशंस लाए जा सकते हैं, एडुकेटर्स टीचर्स को भी गाइडेंस के लिए टीचिंग support वगैरह दिया जा सकता है, स्टूडेंट्स को करियर गाइडेंस मेंटरिंग पे एम्फेसाइज किया जा रहा है, even adult literacy, adult education centres पे एडल्ट लिटरेसी को भी एम्फेसाइज किया जा रहा है। फिर अगला देखिए, रोट लर्निंग अब खत्म। रोट लर्निंग पे एम्फेसाइज नहीं करना है, हमको बच्चे की समझ होनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए उस टॉपिक में, उस सब्जेक्ट में, वो इंपॉर्टेंट है। तो रोट लर्निंग कल्चर से दूर जाने के सारे प्रयास किए जा रहे हैं। तो ये देखिए करिकुलम भी कम हो जाएगा, क्योंकि जब करिकुलम जो syllabus है जो इतना ज्यादा होता है तो बच्चों को फिर याद करने के लिए बहुत रट्टे मारने पड़ते हैं, उनके लिए टाइम भी नहीं होता कि वो और कोई एक्सपेरिमेंटल चीजें ऐसे कुछ कर सके।
तो ये जो करिकुलम कंटेंट है हर सब्जेक्ट का रिड्यूस किया जाएगा, सिर्फ core essentials part of the syllabus हो गए, ताकि बच्चे को क्रिटिकल थिंकिंग के लिए inquiry based, discovery based, discussion based, analysis based learning के लिए टाइम मिले कि वो उस टॉपिक पे डिस्कस कर सके, ना खुद हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस ले सके, उसका एनालिसिस कर सके। तो syllabus रिड्यूस किया जाएगा, रोट लर्निंग नहीं चाहिए। और क्लासरूम सेशंस कहा जा रहा है, क्लासरूम सेशंस फन होने चाहिए, क्रिएटिव होने चाहिए, कोलैबोरेटिव होने चाहिए कि बच्चे आपस में डिस्कस करके सीखे, एक्सप्लोरेटिव होने चाहिए, नई चीजें बच्चे सीखे, इंटरेस्ट से सीखे। फिर आगे देखिए आर्ट इंटीग्रेट किया जा रहा है, करिकुलम एक्स्ट्रा करिकुलम कुछ नहीं, सब कुछ ओपन है। आपको आर्ट लेना है, म्यूजिक, डांस वगैरह लेना है, पेंटिंग लेना है, स्पोर्ट्स लेना है, सब कुछ करिकुलम में ही इंटीग्रेट किया जा रहा है। कोई हार्ड सेपरेशन नहीं होगा कि आप करिकुलर ले रहे हो या एक्स्ट्रा करिकुलर अलग है कि को करिकुलर भी कुछ है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इवन जो तीन स्ट्रीम्स होते हैं, हम देखते हैं 10वीं के बाद बच्चे सोचते हैं आर्ट लेना है, आर्ट्स लेना है, साइंस लेना है या कॉमर्स लेना है, ये भी खत्म। कोई ऐसे डिस्टिंक्ट जो साइलोज है वो नहीं होगी। अब कोई आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस ऐसे कुछ आपको एक नहीं सिलेक्ट करना है, आप जो चाहिए ले सकते, जो कॉम्बिनेशन चाहिए ले सकते। वोकेशनल, एकेडमिक सब खत्म, नो डिस्क्रिमिनेशन, जो आपको चाहिए, नो डिस्टिंक्शन, आप जो चाहिए मल्टी डिसिप्लिनरी आप स्टडी कर सकते हैं। मतलब आप डांस के साथ साइंस भी सीख सकते हो, जो चाहिए, ओपन फील्ड रखी गई है। बच्चा अपना लाइफ प्लान डिसाइड करे, उसको कहाँ पे इंटरेस्ट है, वो सारे सब्जेक्ट्स वो ले सकता है। फिर स्टूडेंट्स को इवन एथिकल ट्रेनिंग दी जाएगी, एथिकल एक्सपोजर दिया जाएगा, लॉजिकल फ्रेमवर्क के वो अपना डिसीजन, सही डिसीजन ले सके कि क्या सही चीज है वो समझ सके, तो वो भी यंग एज से सिखाया जाएगा। Doing what's right, logical framework for making ethical decisions, तो एथिक्स लाया जा रहा है यंग एज में। और एक पॉइंट यहाँ पे देखिए, उसी चीज को आगे बढ़ा के उनको बच्चों को इवन चीटिंग क्या होता है, कैसे वो बुरी चीज है, वायलेंस क्यों बुरा है, प्लेगियरिज्म, प्लेगियरिज्म मतलब जैसे म्यूजिक भी आप डाउनलोड कर लेते हैं फ्री में जो एक्चुअली कॉपीराइटेड होता है, बुक्स कॉपीराइटेड प्लेगियरिज्म किया जाता है ना, किसी और की चीज को खुद का करके आप बताया जाए या खुद उसको लाया जाए तो जिसका एक्चुअल वो ओनरशिप है, कॉपीराइट है, उसको बेनिफिट नहीं मिलता, तो उसको प्लेगियरिज्म कहते हैं। इवन मूवीज जो है ऐसे रिलीज हो जाती है कॉपीराइट वायलेट करके, तो वो प्लेगियरिज्म, तो उसके बारे में भी सीखा जाए कि ये अनएथिकल है, चीटिंग, वायलेंस, प्लेगियरिज्म, लिटरिंग, कचरा भी करना, तो स्वच्छ भारत का भी एक एम्फेसिस स्टूडेंट्स को, बच्चों को यहाँ दिया जाएगा। टॉलरेंस, कि कैसे बच्चों में टॉलरेंस होनी चाहिए, कि टॉलरेट कर सके, वो ऐसे ना हो कि वो हर चीज में वायलेंट बने, नो ऐसे एंगर दिखाए, तो टॉलरेंस, इक्वालिटी, एम्पैथी, कि दूसरों की तकलीफ को भी फील कर सके, वो सारी चीजें बच्चों को यहाँ सिखाई जाएगी स्कूल लेवल में।
फिर असेसमेंट टेस्ट जो सबसे बड़ी चीज होती है, हमने ऑलरेडी देखा syllabus रिड्यूस हो गया, बच्चे खुश, पेरेंट्स भी खुश। टेस्ट जो है, टेस्ट भी अब समेटिव नहीं रह गए, रोट लर्निंग बेस्ड टेस्ट नहीं हो गए, फॉर्मेटिव टेस्ट हो गए, रेगुलर टेस्ट हो गए, बच्चे की कॉम्पिटेंसी अंडरस्टैंड करे, कॉम्पिटेंसी चेक करे, ऐसे टेस्ट हो गए। तो असेसमेंट टेस्ट का भी पूरा फॉर्मेट चेंज हो जाएगा, रोट लर्निंग नहीं चाहिए। रिपोर्ट कार्ड भी पूरा चेंज हो जाएगा। रिपोर्ट कार्ड भी कैसे होगा, 360 degree report card, multi dimensional report card. Even report card सिर्फ टीचर नहीं बनाएगी, आप खुद अपना रिपोर्ट कार्ड में कंट्रीब्यूट करोगे, आपके पीयर्स, आपके जो साथ के स्टूडेंट्स है वो भी आपके रिपोर्ट कार्ड में कंट्रीब्यूट करेंगे और पूरा डिटेल दिया जाएगा। सिर्फ जो हम देखते हैं एकेडमिक रिपोर्ट कार्ड मार्क्स होते हैं वो नहीं होगा, बच्चे का हर एक लर्नर का जो यूनिकनेस है वो कहाँ पे अच्छा है, उसका सोशो इमोशनल डेवलपमेंट कैसा है, वो सारी चीजें यहाँ पे रिपोर्ट कार्ड में बताई जाएगी। 360 डिग्री रिपोर्ट कार्ड होगा। फिर board exams जैसे बोला इजी हो जाएंगे, board exams इतने डिफिकल्ट नहीं होंगे और मेमोराइजेशन के बेस पे नहीं होंगे, कोर के कैपेसिटीज जो है वो टेस्ट की जाएगी इवन board exams में। तो board exams इजी बन रहे हैं, इससे खुशी की बात क्या हो सकती है। और फाइनली हाई स्टेक जो बोर्ड एग्जाम के लिए वो भी खत्म करने की पूरी कोशिश की जा रही है। यहाँ पे देखिए कि स्टूडेंट्स को board exams भी आप एक बार ही एक बोर्ड एग्जाम लो वैसा नहीं होगा, आप दो बार वही बोर्ड एग्जाम ले सकते हैं, एक मेन एग्जाम और फिर उसके बाद इंप्रूवमेंट के लिए भी, तो उसमें कोई ऐसे फेल हो गया तो ही ले रहे, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो ऐसे ओपन board exams का भी एम्फेसिस कम किया जा रहा है, ईजी बनाया जा रहा है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे एम्फेसिस किया जा रहा है और इवन एक दिन एक बोर्ड एग्जाम के ऊपर एम्फेसाइज नहीं किया जा रहा है। तो बहुत अच्छे है ये तो। फिर देखिए स्कूल एग्जाम्स जो हो गए वो 3 लेवल पे हो गए, क्लास 3, क्लास 5 एंड क्लास 8। ये board exams नहीं है बट स्कूल एग्जाम्स है, तो 3 लेवल पे एक्चुअल एग्जाम्स हो गए कि बच्चा आगे स्टेज पे कैसे जाएगा। और एक और देखिए ये असेसमेंट सेंटर बनाया जा रहा है, नेशनल असेसमेंट सेंटर ये बनाया जाएगा, इसका नाम है PARAKH, performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. So ये नेशनल असेसमेंट सेंटर पूरी मदद करेगी पूरा ये एजुकेशनल सिस्टम को इम्प्लीमेंट कैसे किया जाए उसकी पूरा गाइडलाइंस देने के लिए, पूरा उसका अंडरस्टैंडिंग लाने के लिए। तो असेसमेंट रिव्यू एनालिसिस किया जाएगा यहाँ पे परख। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी अब common college entrance exam conduct करेगी ट्वाइस अ ईयर। तो ये 2022 सेशन से लाया जाएगा कि कॉमन कॉलेज एंट्रेंस एग्जाम होगा। और जो डिग्री एग्जाम भी है, अभी बोर्ड डिग्री आप लोगे मतलब 12th के बाद जो, तो डिग्री 3 साल की होती है 12th के बाद, लेकिन अब डिग्री जो है 4 साल की होगी। और ये 4 साल, पूरे 4 साल आपको करने की जरूरत नहीं है, आप जहां चाहिए एग्जिट कर सकते हैं। अगर आपने 1 साल भी किया तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उसके बाद आप थोड़े सालों बाद फिर से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वो भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा, वो आपके पास ऑप्शन अवेलेबल होगा। तो मिड टर्म ड्रॉप आउट बाद में कंटिन्यू कर सकते हैं ब्रेक के बाद डिग्री के लिए। तो किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम वगैरह होती है तो वो जॉब पिकअप कर लेते, पढ़ाई कंप्लीट नहीं कर पाते, पर ये क्रेडिट बेस्ड सिस्टम होगा, जो आपके क्रेडिट्स हो गए वो रहेंगे, तो आप कभी भी उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो एग्जिट आफ्टर 1 ईयर में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, मतलब आफ्टर 13, अगर 2 साल किया, 13 14 किया तो डिप्लोमा मिलेगा, 3 साल का किया तो ऑफकोर्स डिग्री जैसे मिलेगी, और 4 साल के बाद डिग्री विथ रिसर्च, तो जिसको रिसर्च आगे करना है तो वो 4th year उनके लिए है, तो डिग्री विथ रिसर्च होगा वो। और कंट्रोवर्शियल पॉइंट भी एक है इस पॉलिसी में, वो देख लेते, वो है मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन। तो ये इस पे काफी पेरेंट्स को दिक्कतें आ रही है कि इसकी क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि देखो कैसा है कि गवर्नमेंट कह रही है कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जहां पे भी पॉसिबल है up to grade 5 and even up to grade 8 mother tongue में होना चाहिए, होम लैंग्वेज में होना चाहिए, लोकल रीजनल लैंग्वेज में होना चाहिए। मतलब जो स्टेट की जो लैंग्वेज है, जो रीजन की वो लैंग्वेज है, या जो बच्चे की मदर टंग है, उसमें उसको पूरे पढ़ाई करानी चाहिए। जैसे हम जनरली देखते हैं इंग्लिश मीडियम स्कूल्स जो है वो काफी प्रोमिनेंट है, सारे पेरेंट्स अपने बच्चे को इंग्लिश मीडियम स्कूल में डालना चाहते हैं, पर गवर्नमेंट कह रही है कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन प्रेफरेबली जो है होम लैंग्वेज या मदर टंग हो। और बच्चों को ऐसे नहीं कि सिर्फ होम लैंग्वेज मदर टंग हो, बाकी लैंग्वेजेस भी सिखाई जाएगी। ऐसा नहीं कि अदर लैंग्वेजेस नहीं सिखाई जाएगी, सारी लैंग्वेजेस पे एक्सपोजर किया जाएगा, क्योंकि ये रिसर्च भी कहती है कि बच्चे 2 से 8 साल की उम्र के बच्चे काफी जल्दी लैंग्वेज पिकअप कर सकते हैं। तो मल्टीलिंगुअलिज्म जो है वो यंग बच्चों में काफी स्ट्रांग होता है, वो सीख सकते हैं, कॉग्निटिव बेनिफिट्स भी होते हैं उसके अंदर, उनकी जो कॉग्निटिव एबिलिटी है, जो अंडरस्टैंडिंग एबिलिटी, वो भी इंप्रूव होती है। तो मल्टीलिंगुअलिज्म लाया जाएगा, सारे लैंग्वेजेस सीखे जाएंगे, लेकिन मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन लैंग्वेजेस हो गए, पर सारे सब्जेक्ट जो लैंग्वेज में हो गए या जो लैंग्वेज में टीचर सिखाएगी वो medium of instruction home language हो, ऐसे। और थर्ड पॉइंट ये देखिए लैंग्वेज में वही है कि all language learning will be experiential, मतलब कि म्यूजिक से उस लैंग्वेज में जो भी लैंग्वेज है, हिंदी है, मराठी है, गुजराती है, तमिल, तेलुगु, जो भी है, उस लैंग्वेज की म्यूजिक, पोइट्री, थिएटर, फिल्म से वो लैंग्वेज सिखाई जाएगी। तो ये ऑफकोर्स काफी इंटरेस्टिंग है। 3 लैंग्वेज फॉर्मूला कंटिन्यू किया जाएगा, गवर्नमेंट अश्योरेंस भी दे रही है, कोई लैंग्वेज कोई स्टेट पे इम्पोज नहीं की जाएगी। स्पेशली सदर्न स्टेट्स को ये फियर होता है कि हिंदी उन पे इम्पोज की जाएगी, तो कह रहे कोई लैंग्वेज इम्पोज नहीं की जाएगी। 3 लैंग्वेज फॉर्मूला कैसे होगा स्टेट डिसाइड करेगी, और एटलीस्ट 2 लैंग्वेजेस 3 में से नेटिव इंडियन लैंग्वेजेस होनी चाहिए, मतलब ऐसे कह रहे। तो 2 इंडियन लैंग्वेजेस है तो एक non Indian that is English language हो सकती है। तो तीनों लैंग्वेज बच्चे सीखेंगे तो उसमें इंडियन इंग्लिश लैंग्वेज तो होगी, लेकिन मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो गवर्नमेंट कह रही है कि इंडियन लैंग्वेज हो, होम लैंग्वेज हो, वो एक कॉन्ट्रोवर्शियल पॉइंट है।
तो उस पर देखा जाएगा आगे क्या होता है, क्योंकि ऑफकोर्स इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए स्टेट्स का भी से चाहिए, क्योंकि education after all is a concurrent subject, उसके अंदर सिर्फ नेशनल से नहीं होता, स्टेट्स जैसे चाहती है वैसे वो इम्प्लीमेंट करती है। तो नेशनल एंड स्टेट लेवल को साथ में काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। पर जो भी चेंजेस आए हैं काफी माइंड ब्लोइंग चेंजेस है और काफी इंटरेस्टिंग चेंजेस है, और इसमें से अगर ये मेजर पार्ट्स जो है इम्प्लीमेंट किए जाएंगे तो हमारा एजुकेशन सिस्टम श्योरली इंप्रूव होगा। तो अब सब कुछ निर्भर करता है इम्प्लीमेंटेशन। तो wish you all all the very best for all these interesting changes. Thank you.